हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SR Study में। तो आज के हम इस वीडियो में जानेंगे SR Study और इसके जुड़े हुए इस पे कौन-कौन से एग्जाम्स के रिगार्डिंग हमें क्या-क्या मिल सकता है इस पे। तो SR Study ये आपका चैनल यूट्यूब पे भी है, आप SR Study को आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे भी। आपको गूगल पे जाके यहाँ न्यू टैब ओपन करेंगे, इसमें SR Study सर्च करिए। मैंने सर्च कर रखा है, तो SR Study जैसे आप सर्च करेंगे आपको सबसे ऊपर येलो कलर के लोगों के साथ में SR Study का प्लेटफॉर्म दिखाई देगा। तो आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसा आप देखेंगे यहाँ सबसे ऊपर में आपको test series हो गई, कोर्स हो गया, शॉप हो गया और इसके ब्लॉग्स। तो यहाँ सारी चीज़ें ब्लॉग्स में हम आपको सारे कुछ वो चीज़ें कैटर कर रहे होते हैं जो कि अभी रिसेंट में मुद्दे चल रहे हैं, जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड हो सकते हैं या जिनसे करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ मिलेंगी। कोर्सेस में जो SR Study भी कुछ कोर्सेज पे काम कर रहा है, आपको सारे कोर्सेस मिल जाएंगे। आप जिस भी स्ट्रीम से हैं, एक बार अगर आप के पास में वो वीडियो जा रहे हैं यूट्यूब के थ्रू, तो उनके कोर्सेज भी यहाँ पे अवेलेबल हैं, आप उसको देख सकते हैं। और हम सारे test series को आपको यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। SR Study पे ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्स के test series हैं और कैटेगराइज test series हैं, तो आप इसको जाके देख के एक बार आप अपने एग्ज़ाम इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे 1700 test series हैं अप्रॉक्सीमेट और 4060 बच्चों ने अभी इनरोल कर रखा ऑलरेडी। और यहाँ पे देखते हैं तो हमें सारी एग्ज़ाम्स की लाइक एकेडमिक हो गया और कंपटीशन वर्ड्स में अगर आप हैं तो उसके भी सारे एग्ज़ाम्स हैं। अच्छा, SR Study बाकी से डिफरेंट कैसे है, तो हमने इसको कैटेगराइज करके बनाया, वेल कैटेगराइज जिसको कहते हैं। तो जैसे आप किसी पर्टिकुलर एग्जाम्स के रिगार्डिंग तैयारी कर रहे हैं तो आपका माना जैसे अभी आरओ चल रहा है, यूपीपीसीएस चल रहा है, तो इन सब एग्जाम्स में हमने जो प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड किए वो तो किए ही किए, साथ में प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करके उन्हीं पैटर्न को फॉलो किया जिस पैटर्न पे अभी आपसे एग्जाम्स पूछे जा रहे हैं, जैसे अभी क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे सारे प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे आपको, सेक्शनल टेस्ट पेपर मिल जाएगा और यहाँ पे क्विज मिलेंगे, सारे क्विजेस डेली आपको अपलोड होती मिलेंगी और क्विजेस का भी लेवल वही रहेगा जो एग्जाम्स ट्रेंड फॉलो कर रहा है। सेक्शनल टेस्ट पेपर आपको यहाँ मिलते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर हो गया और करंट अफेयर हो गई। करंट अफेयर बहुत बड़ा रोल प्ले कर जाता है इसमें। तो करंट अफेयर आपको यहाँ पे आप टेस्ट भी दे सकते हैं, करंट अफेयर डेली पढ़ने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसी प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ करंट अफेयर का सेक्शन है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको देख सकते हैं, इस पर टेस्ट दे सकते हैं और इसको एनालाइज कर सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं यहाँ पे। तो करंट अफेयर के रिगार्डिंग डेली न्यूज़ आप सेक्शन चेक कर सकते हैं और करंट अफेयर नोट्स के लिए आप इसको फॉलो करिए। तो यहाँ डे वाइज आपको करंट अफेयर मिलेंगी और ये सारी चीज़ें।
ये ठीक उसी तरीके से कैटर की गई जिस तरीके से आपको एग्जाम्स में पूछा जाता है। बहुत सारे कंटेंट नहीं है इसमें, फाइव टू टेन पॉइंट्स हैं और जिसमें से मिनिमम फिफ्टी परसेंट अप्रॉक्सीमेट मान सकते हैं, पाँच पोर्शन वो रहेगा, फाइव क्वेश्चन वो रहेंगे जो प्रीवियसली अभी किसी लंबे मुद्दे में बने हुए हैं। कोई बहुत बड़ी न्यूज़ है जो कंटिन्यूस चल रही है, जैसे आपने अभी देखा है इंटरनेशनल रिलेशंस में काफ़ी उथल-पुथल है और वॉर लाइक सिचुएशन बनी है, तो उन सब चीज़ों को लेके कौन सी ऑर्गेनाइजेशन उसको मैनेज कर रही है, कौन सी डोमिनेटिंग ऑर्गेनाइजेशन है, इसके फैक्टर क्या हो सकते हैं, इसके कंसिक्वेंस क्या हो सकते हैं, द ये जो अभी अनरेस्ट जनरेट हो रखा है आईआर के अंदर में, इंटरनेशनल रिलेशंस नहीं उतने अच्छे चल रहे हैं, तो इसका इंडिया पे क्या फ़र्क पड़ता है। तो ऐसी जो न्यूज़ है उनका फाइव फोर टू फाइव जो सेगमेंट है वो रहेगा। बाकी चार से पाँच और नई न्यूज़ हैं, जैसे स्पोर्ट्स की हो गई और आपकी कोई इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी की हो गई, अभी कुछ इंपॉर्टेंट आपके एमओयू साइन हो गए हैं, कोई डील्स है, कोई सीईओ चेंज हुए हैं, स्टैटिक और दोनों मतलब डायनेमिक और करंट अफेयर को दोनों को मिला के एक अच्छा सा नोट्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। आप इसको देख सकते हो, इसके नोट्स बना सकते हो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा है ये, तो आप इसको देख सकते हो। और भी आपको अगर इसमें कुछ और भी एग्जाम्स के रिगार्डिंग आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो सबसे अच्छी बात है हमारी कि हम कैटर क्या कर रहे हैं, मतलब हम आपको डिलीवर क्या कर रहे हैं। तो सबसे बढ़िया चीज़ हो जाता है कि जिस Test Series की तैयारी करनी, जिस क्वेश्चन की तैयारी करनी है या जिस पोर्शन की तैयारी करनी है, सिर्फ उसी पोर्शन के लिए हमें पे करना है। हम कोई आपको एक साथ पैकेज नहीं दे रहे हैं कि बंडल दे रहे हैं आप पाँच सौ का आप मिनिमम परचेज करो, सात सौ का मिनिमम परचेज करो। आप उन्हीं एग्जाम्स के लिए पे करो जिन एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन कर रहे हो। हमारे पास अभी आपके लिए Android एप्लीकेशन भी है और iOS एप्लीकेशन है, आप दोनों डाउनलोड कर सकते हो। प्ले स्टोर से भी आपको SR Study मिल जाएगा और ऐप स्टोर से भी आपको SR Study मिल जाएगा। SR Study के बारे में अभी आपको और कोई डाउट्स रह गए हों तो आप कमेंट सेक्शन में आके हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं। ओके ना, till then take care and bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।